Hello friends, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very very positive. आप सभी जानते हैं कि बालों में मेलानिन की कमी, मेलामाइन की कमी होने की वजह से सफ़ेद बाल तेज़ी से होने लगते और ज़रूरी नहीं ये बढ़ती उम्र में आपके साथ हो। अगर कम उम्र में भी आपको इन दोनों चीज़ों की कमी नज़र आ रही है आपके शरीर में, तो भी आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। तो ऐसे में आप हमेशा प्राकृतिक चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। ऐसी ही एक प्राकृतिक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले आपको एक आयरन पॉट लेना है। आप कोई कढ़ाई, कोई भगोना, कोई बर्तन या तवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आयरन का ही इस्तेमाल करें जो सबसे ज़्यादा बेटर आपको फ़ायदा देता है। इसके बाद आपको इसमें दो चम्मच ऐड करना है कलौंजी के बीज, कलौंजी के दाने, और साथ ही आपको मेथी दाना भी दो चम्मच इसमें ऐड करना है। इन्हें अच्छे से आपको रोस्ट करना है, यानी भूनना है। तेज आंच पे नहीं करना है। तेज आंच पे करेंगे तो ये भुनेंगे नहीं, ये जल जाएंगे, तो इन्हें जलाना नहीं है। धीमी आंच पे इसे अच्छे से आपको भूनना है। मेथी प्लस कलौंजी इतने पावरफुल सीड्स हैं जो कि आपके बालों की काया पलट कर देते हैं अगर आप इनका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि बहुत सारे इनके हेयर प्रोडक्ट्स आते हैं, सीरम आता है, ऑयल आता है, शैम्पू आता है, जो कि बालों के लिए ही स्पेशली बनाए जाते हैं, क्योंकि ये बालों को बहुत अच्छा फ़ायदा देते हैं, बहुत गुणकारी होते हैं, पौष्टिक तत्वों से भरपूर होते हैं। Iron, protein, vitamin, calcium, magnesium, zinc, copper भरपूर इसमें पाए जाते हैं, जो कि बालों को हेल्दी बनाए रखते हैं, बालों की ड्राइनेस को दूर करते हैं, बालों में सॉफ्टनेस लेकर के आते हैं, बालों की चमक को बढ़ाते हैं, बालों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। पोषक तत्व से भरपूर इन बीजों का इस्तेमाल अगर आप करते हैं दोस्तों, तो आपके बाल बहुत ज़्यादा अच्छे, बहुत घने, लंबे हो जाएंगे, क्योंकि ये बालों की ग्रोथ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। और अगर आपके बाल बिल्कुल झड़ चुके हैं, गंजे हो गए हैं, आप बाल न्यू ही जो हेयर होते हैं वो नहीं आ रहे हैं, तो उसके लिए तो आपको बिल्कुल इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही तेज़ी से आपको फ़ायदे पहुंचाएंगे। दोस्तों यहाँ पे इन्हें अच्छे से आपको रोस्ट करना है और देखिए धीरे-धीरे जब आप इसे चलाते रहेंगे तो इसका कलर भी चेंज होगा। जब कम्प्लीटली इसका कलर चेंज हो जाए तब आपको क्या करना है, गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। बंद करने के बाद ये दोनों दानों को, सीड्स को एक अनदर बोल में निकाल के ठंडा करें। ठंडा करने के बाद मिक्सी में इसे अच्छे से पीस लें। तीन से चार बार आपको इसे पीसना है। फिर आपको छन्नी से छान करके इसे अलग निकालना है ताकि पाउडर फॉर्म में बिल्कुल हमें प्राप्त हो। तो यहाँ पे निकाल के मैं इसे ग्राइंड कर ले रही हूँ और अगेन से मैंने सेम ही कढ़ाई का इस्तेमाल किया है इसे आगे की प्रिपरेशन के लिए। तो अब आपको इसमें ऐड करना है एक गिलास पानी।
क्योंकि हमें इसका पैक बनाना है तो पैक के लिए हम पानी लेंगे। पानी के बाद आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर। आप black roast coffee, black normal coffee, instant coffee या किसी अनदर ब्रांड की कॉफ़ी भी ले सकते हैं। कॉफ़ी हमारे बालों के लिए एक बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करती है, क्योंकि कॉफ़ी भी हमारे बालों में मेलानिन और मेलामाइन को बूस्टअप करती है, पिगमेंट को बूस्टअप करती है, कलर को ब्लॉक करती है, रिस्टोर करती है और आपके बालों के कलर को और ज़्यादा डार्क बनाती है। और इसके साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है, पाउडर फॉर्म में बना लिया है। अब आपको क्या करना है, पूरा नहीं ऐड करना है, आपको सिर्फ दो चम्मच इसमें ऐड करना है, लेकिन अभी नहीं ऐड करना है। सबसे पहले ये कॉफ़ी वाले पानी को अच्छे से बॉयल करना है ताकि ये दोनों एक दूसरे में अच्छे से मिक्सअप हो जाए, थोड़ी सी पानी की जो क्वांटिटी है वो कम हो जाए। इसके बाद आपको इस पाउडर का इस्तेमाल करना है और इन्हें अच्छे से मिला करके पेस्ट बनाना है, तब तक कि जब तक ये थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी में ना होने लगे, एज अ पैक की कंसिस्टेंसी में ना होने लगे जो आपको बालों में लगाना है। ये बहुत ही छोटी सी चीज़ है दोस्तों जो कि हमारे किचन में ही मिलती है। मेथी और कलौंजी तो हमारे किचन में अवेलेबल रहते हैं हमेशा और बहुत सारा हम इसका इस्तेमाल भी करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हम भोजन के लिए या अचार वगैरह के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। पराठों में भी लोग डाल करके इसका इस्तेमाल करते हैं। सब्जी स्वादिष्ट बनती है, फ़ायदेमंद होती है क्योंकि पोषक तत्वों से भरपूर है ये। तो इन छोटी-छोटी बीजों का इस्तेमाल आप अपने बालों के लिए करें, अपनी स्किन के लिए करें, अपने हेल्थ के लिए भी करें, बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलेंगे दोस्तों। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से बॉयल कर लिया है और बॉयल करने के बाद इसको मैंने दो चम्मच डाल भी दिया था और इसे अच्छे से अब आपको कंटिन्यूअस इस तरीके से medium low to medium flame पे इसे अच्छे से बॉयल करना है तब तक के लिए जब तक कि ये थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी में ना हो जा, हो जाए। जब ये थोड़ा सा थिक कंसिस्टेंसी में हो जाए तो आपको गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और यहाँ पे इसे ठंडा होने के लिए छोड़ना है। तो मैं यहाँ पे जो पैक है वो परफेक्टली हो गया है, गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। इसे पूरा ठंडे होने के लिए छोड़िए। अभी आपको ये बहुत पतला लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही आप इसे ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे ना तो उसके बाद ये पैक अपने आप थिक कंसिस्टेंसी में हो जाएगा, बिल्कुल इस तरीके से। तो अब ये देख सकते हैं पैक ठंडा हो चुका है और कितना थिक हो गया है, यानी गाढ़ा हो गया है। अब आपको इसे अपने बालों में लगाना है। ध्यान रहे कि जब आप इस डाई का इस्तेमाल करें दोस्तों, ये एक नेचुरल डाई है, बीजों से तैयार डाई है, जिससे आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। और जब भी इसका इस्तेमाल करें तो अपने बाल आपको साफ सुथरे रखने हैं। आपको गंदे या फिर ऑयल किए हुए बालों में इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। साफ सुथरे बालों में इसे लगाएं, एक घंटे बालों में लगा के छोड़ें, देन वॉश कर लें ठंडे पानी से। दूसरे दिन आपको किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर लेना है। आपको इस पैक को हफ्ते में सिर्फ एक बार इस्तेमाल करना है। ये पैक आपके बालों को बहुत ज़्यादा काला बनाएगा और आपके बालों की ग्रोथ में, आपके नए बाल लाने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा रेमेडी को, वीडियो को शेयर कीजिएगा। न्यू है चैनल में, फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अगर आप नेचुरल रेमेडीज़ देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।